असलाम अलेकुम विवेश तोड़े वी आर गोईंग तो स्टार्ट इंकम टेक्स ओर्डिनेंस टू थादर एंवन इस ओर्डिनेंस के अंदर जो हम आज स्टेडी करेंगे वह है ओफेंसिस एंड पनिश्मेंट्स और ओफेंसिस जो भी हम देखेंगे वह हम देखेंगे वान इटी टू के अंदर जो जो हमें ओफेंस किये गए हो टेक्स पेर की जानिब से उसके अगेंस्ट इंकम टेक्स ओर्डिनेंस टू थादर एंड वन हमें कौन-कौन थी पनिश्मेंट्स बताता है वो हम बेसिकली स्टेडी करेंगे तो यहां पर हमें स्लाइड्स में कु हमें बताया है कि आपने इस तरह से इस चीज़ को फालो करना है और अगर हम उसको फालो नहीं करते तो इट मींस ओफेंस जो कि हम उसके अगेंस्ट काम कर रहे होते हैं जब भी आप उसका मीन होता है कि आपने लाग को ब्रेक किया है तो जब भी आप लाग को ब्रेक करते ह तो उसके अगेंस भी कुछ ना कुछ प्लैनिटीज, कुछ ना कुछ पनिश्मेंट्स जो हैं, वो हमें फेस करना पड़ती है स्लाइड से स्टार्ट करते हैं, स्लाइड में क्या लिखाव है The Ordinance Imposes Certain Planities यह Ordinance कुछ प्लैनिटीज बताता है For Non-Compliance For Its Certain Proveillance Non-Compliance का मतलब क्या है, कि अगर हम कुछ टेक्स Department के अगेंस इस तरह कोई एक्शन लेते हैं, जो कि हमें नहीं लेना चाहिए या फिर हम कोई रूल को ब्रेक करते हैं, तो कुछ amendments बताई गई हैं, कुछ certain penalties बताई गई हैं, जो हमें फेस करना पड़ेंगी proviance relating to the penalties for certain offenses, कुछ proviance यहां पर बताई गई हैं, और courted, here under for section 182 हम इस lecture के अंदर देख भी यह चीज़ रहा हैं, कि 182 के accord section में कौन-कौन से offenses होते हैं, कौन-कौन सा offense अगर हम करेंगे, तो इसके अगरेंस हमें कौन-कौन से प्लैनिटिस बियर करना पड़ेंगी, तो इसमें जो सबसे पहले हमारे पास slide आ रही है, उसमें हमें बताया जा रहा है, कि section 114, 115, 116, आपको right side के ओपर आपको sections नदर आ रहे होंगे, fourth box के अंदर, जहां पर लिखा हुए कि आपने अगर इस section के against ये वाली offense किया है, तो आपको जो बीच में आपको नदर आ रहे है, प्लैनिटिस वो आपको face करना पड़ेंगी, अगर आपने section 114, 115, 116, 165, इनके against आपने कोई offense किया है, इसके इंदर रहते हैं आपने कोई offense किया, और वो offense किस तरह का हो सकता है, where any person fails to furnish, अगर कोई भी taxpayer है, वो furnish नहीं कर पाया, क्या, of return of income, अपनी income का उसने return जमा नहीं करवाया, और any statement as required under section 115, यहां फिर section 115 के according उसने कोई statement जमा नहीं करवाई, यहां फिर उससे कहा गया था कोई wealth statement यहां उसे कहा गया था wealth reconciliation statement, और उसने यह statement भी जमा नहीं करवाई, और statement under section 165 within due date, यह 165 के according, कोई भी due date तक उसने return जमा नहीं करवाया, तो it means कि उसने यह कुछ offenses की है, एक तो उसने return furnish नहीं किया, income tax जमा नहीं करवाया, उसके बाद कुछ statements मांगी गई थी, वो उसने जमा नहीं करवाई, wealth statement मांगी गई थी, उसने नहीं जमा करवाई, reconciliation statement मांगी थी, वो उसने जमा नहीं करवाई, यह फिर 165 के against, उसने एक particular date तक कि सारा को जमा नहीं करवाया, तो उसको किस तरह की सदा मिल सकती है, उसको basically यहां पे तीन सदाएं लिए लिए जिस दिन वो टेक्स जमा नहीं करवाईगा, उसके आने वाले हर दिन में, अब उसने 25 फिफ दिसम्बर को जमा करवाना था, 26 में वो जाएगा, उसको 1% अपने टेक्स का, जितना उसने टेक्स पे करना था, उसका 1% एड होता जाएगा, जालब उसने, अगर एक लाकर पे लाकर जमा करवाना था, टेक्स, तो हर दिन के साथ, जिस दिन उसने नहीं करवाया, उसके आने वाले हर दिन के साथ, उसका 1.000 एड होता जाला जाएगा, यह फिर इसकी, यह होगी सजा, यह फिर उसकी, minimum जो उसने पे करना होगा, इस ईन सेक्शन्स के अगेंस्स, जो उसक वन वन फॉर वन वन फाइफ वन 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 सिक्ष्टी फाइफ के अगेंस यह आप लिखे वें तो इसके अगेंस यह पर्टिकुलर प्लैंटिज्ट जो है लॉग में बताता है कि आपको यह फेस करना पड़ेंगी इसी तरह से नेक्स्ट है आपकी सेकेंड जिसके अंदर आपक को सेक्षिन 174 बताया गया है और चैप्टर सेवन आफ दा इंकम टेक्स रूल्स जिसके अंदर को कहते हैं कि एनी बसन हो फिल्स तो इश्यू कैश मैमो कि उन्होंने आप से कैश की रिसीप्स मांगी हैं यह कैश मैमो मांगा है यहां फिर आप से इन्वाइसिस मांगी हैं इस पर्टिकुलर ओर्डिनस के अकॉर्डिंग सेक्षिन 174 के अंडर आप से कुछ कैश मैमो मांगे गए हैं कुछ इन्वाइसिस कहा गया था कि आप जमा करवाएं यह कैश रिसीप्स मांगी गई थी और वो आप जमा नहीं करवा पाएं तो इसके अगेंस आपको जो प्ल चैएं यहां fix 5000 इन दोनों मेंसे इसका इसमें नीचे लिखा हुआ है कि which is higher इन दोनों को comparison कर लेंगे जो भी higher होगा अगर 5000 ज्यादा तो आप 5000 जमा करवाएंगे अगर उस आपके text का 3% ज्यादा तो आप वो जम्मा करवाएंगे इन दोनों में से जो भी चीज़ higher है वो आपको जम्मा करवानी होगी इसे दोने से हमारी जो next statement है जो next section है वो है 181 इसमें से clear सी बात लिखी है कि any person who is required to apply for registration कि अगर किसी taxpayer को registration के लिए apply करना था but he fails to apply make an application for registration लेकिन वो अपने आपको registration के लिए apply नहीं करवाता और वो registration नहीं करवाता तो उसको fix 5000 जो है ना जुडमाना पर करना होगा इस offense के against इसे तरह से हमारा जो next है जो next section और वो भी 181 ही है जिसमें बताया जा रहा है कि आपको अगर आपने registration करवा लिया है या नहीं करवाई तो उसके against तो आपको 5000 fix जो हमाना पे करना पड़ेगा लेकिन fourth point के अंदर section 181 के according any person who fails to notify the changes of material nature in the particular of registration अगर आपने अपने registration के अंदर कुछ particular चीज़ को change करवाना था आपने आप हो सकता है कि आपकी income कुछ और थी और आप कुछ और करवाना चाहरे थे और वो आपने नहीं करवाया तो इसके लिए भी आपको fix 5000 जो है न वो plenty पड़ती है fix 5000 जो आना आपको जर्माना पे करना पड़ता है इसी तरह से हमारे पास next slide है जिसमें fifth point है हमारा और इसमें section बताया जा रहा है 137 इस section के against any person who fails to deposit the amount कोई भी person जो पैसे जमा नहीं करवा पाता उसको कहा जाता है कि आपने यह amount जमा करवानी है और एनी पार्ट आफ एन एनी पार्ट देर आफ इन दा टाइम और मैंडर आपको एक तरीके के साथ कुछ डॉकुमेंट्स को अटैच करके एक मैंडर जमा करवाना होता है जिस तरह से आपको रूल बताया गया है कि आपने यह amount जमा करवानी है यह पर्टिकुलर डॉकुमेंट्स जमा करवाने है और आप वो पर्टिकुलर डॉकुमेंट्स अकॉर्डिंग तू सेक्शन 137 के अकॉर्डिंग वो जमा नहीं करवाते तो आपको कुछ प्लंटी जो दीन quel फशन नहीं करवाया iOS कर लें कि आपको एक लाहर पर जमा करवाना था और अगर यह जमा नहीं करवाया तो आपको पांच पर सथम़ना करवाना होगा पको Kaitट्व पे करना होगा इस आगर आप जमानी करवाते और अगर आप फिर भी जमा नहीं करवाते आपको नोटिस देने के बाद भी तो फिर क्या होता है कि आपको दूसरा नोटिस आता है उसमें आपको लगार जमा करवाना होगा 25% आमाउंट के साथ आपको वो डिफाल्ट पूरा करना होगा आपको ये pay करना होगा इसे तरह से next में क्या है कि अगर आप फिर भी नहीं करवाते हैं आपको तीसा notice बजा जाता है तो आपको 50% जो है वो अपने tax का जो आपका tax अगर एक लाग है तो आपको 50,000 extra गमा करवाना होगा तो ये basically 137 section के according अगर आप ये default होते हैं तो इस default के according आपको कुछ प्लैनिटीज होती है वो आपको face करना होगी इसे तरह से हमारी next slide में बताया जा रहा है 137 section 137 में क्या बताया जा रहा है कि any person who repeats errors मतलब वो गलतियां बार बार जो है ना वो कर रहा होता है अपनी calculations के अंदर जो भी calculation वो करता है जो भी वो counting करता है या गिनता है अपनी income को तो वो क्या करता है in the return for more than one year अगर उसके एक साल के अंदर वो बार बार गलतियां कर रहा है where amount of tax less than the actual tax payable under this ordinances paid कि मतलब उसने पहले भी उसने इस तरह से किया था उसने उसका 50,000 tax बनता था उसने 10,000 जमा करवा कि इस तरह से करके उसने जान चुड़वा ली उसने दुबारा से ये काम किया है अब उसका एक लाग बनता है अब वो 25,000 शो कर रहा है और वो जिजान बूच के ये कर रहा है तो अगर इस तरह की गलतियां रेपीट हो रही होती है अगर वो पकड़ा जाता है इस तीज के इंदर तो इसके लिए बैस्स दडा होती है उसके लिए भी उसने एक FiLamount पे करना होती है Section 137 के According का वहां निए जाटी हो गा डिवार्द या करूठ रहें कि वह के लिक्रूफ के लुटिांख करना होगा यहां फिर जो उसने टेक्स देना ए जो भी अमाउंट इनवाल्वोगी जो उसने टेक्स पे करना उसका 3% लेंगे यह 5000 या 3% दोनों में से जो भी amount बढ़ी होगी basically वो उसको pay करना होगी इसके बाद जो हमारी next slide है उसके अंदर section 174 है section 174 के according any person who fails to maintain records कोई भी person जो अपने काख़जात एकठा करने में या बनाने में नाकाम होता है उससे पता होना चाहिए कि अगर मैं टेक्स रिटर्न देना है तो टेक्स रिटर्न के साथ मुझे ये particular document को भी संभाल के रखना है और अगर वो enhanced documents को संभाल के नहीं रखता और जब text department उससे वो require करता और वो कहता है कि ये documents मेरे पस नहीं है तो ये नहीं है कि वो आपको कहेंगे कि next time आप ये prepare कर लीज़ेगा तो definitely वो आपको charge करते हैं इस चीज़ का आपको planity डालते हैं अगर आपको plenty ना हो या फिर आपको charge ना करें तो आप next time भी एक चीज़ कर रहे होते हैं तो इसलिए अगर आप कुछ हास documents प्रिपेर करने में ना काम होते हैं तो text department आपको कुछ plenty बिसिकली face करना पड़ती है section 174 के against या फिर 10,000 fix आपको pay करना होगा उसके against या फिर जिस जो भी amount आपका जितना भी text बनता है amount जो आपने pay करनी है उसका 5% इन दोनों में से जो भी higher होगा वो आपको basically pay करना होगा section 174 के against अगर आप defalter होते हैं इसे तरह से हमारा 8th point है जिसमें बताया जा रहा है कि हमारा section 177 में आप क्या क्या चीज़ जो हैं वो गलतियां कर रहे होते हैं और अगर आप इस चीज़ में defalter बनते हैं तो आपको कौन सी प्लेंटिस फेस करना पड़ती है where a taxpayer who is without any reasonable cause के मतलब आप बिना बताए जो है क्या होते हैं non compliance बन जाते हैं मतलब आप कोई वज़ा नहीं होती इस चीज़ के और आप जो है हास वज़ा भी नहीं है आप कोई वज़ा भी नहीं दे पा रहे हैं आप क्या करते हैं कि आप कोई document संभाल के नहीं रखते हैं कोई document का आप record नहीं रखते receives of first notice तो फिर आपको एक notice बज़वाया जाता है आपको पहला notice बज़वाया गया तो आप क्या करते हैं कि आप वो इसको फिर भी संभाल के नहीग रखते हैं तो आपको 5,000 बेसिकल जर्माना पेजाता है Failed to produce a records or documents on receipts of second notice और अगर अगर आपको ये भी समझ नहीं आता second notice भी आपको दिया जाता है आप फिर भी वो काम नहीं कर रहे होते हैं पिर भी अपने records को संभाल के नहीं रखते उनको उस तरह से नहीं रखते जिस तरह से आपको कहा गया और उस तरह से जम्मा भी नहीं करवाते तो second notice के बाद भी अगर आप नहीं करते काम तो आपको फिर 10,000 जो है वो जुर्माना पे करना होता है इस तरह से अगर यह आप बा जाता चला जाता है फेल तो पर डूसर रेकर्ट्स और डॉकुमेंट्स ऑन रिसीप्स ऑफ थर्ड नोटिस आप तीसरे नोटिस के ओपर भी अगर पे नहीं करते तो इट मींस डैट के आपको आप जएदा फाइन पे करना होगा और वो फाइन कहां तक जा सकता है वो फाइ जा रहा है कि section 176 और एनी परसन और 176 के अंदर में बताया जा रहा है कि कोई भी जो परसन है एनी बसन हो फेल सुफर निश्टा इंफॉर्मेशन के कोई परसन इंफॉर्मेशन फर निश्ट नहीं कर वा पाता रिक्वाइड और कम कंप्लाय विद एनी अदर टर्म आफ नो आपकी फरनिश से रिलेड़ेड़ कुछ पर्टिकुलर इंफास इंफॉर्मेशन जो है वो आपसे मांगी गई है और आप पर्टिकुलर इंफॉर्मेशन उनको सब्मिट नहीं करवा पाते तो इस तरह से आप कुछ डिफॉल्टर बन जाते हैं उस डिफॉल्ट के अकॉर् इफॉल्टर जाते हैं आपने यह इनफायशन जो है पर्वाइड करनी थी अपने नहीं प्रवाइड की अब आपने वह मन्य प्रवाइड करनी है और आपको जरमाना किया रहा है पांच हजार और आप उस बात को फिर भी लाइत लेते हैं generous क्यों आपको सेंड नोटिस आता से आपको 10,000 एड होता चला जाएगा अगर आप बार बार उनकी बात को लाइट लेंगे अगर आप इसको क्लियर नहीं करेंगे इसके बाद हमारा नेक्स लाइड आ रही है वो हमारी स्लाइड है 10th हमारा serial number है और कुछ sections बताये गए हैं यह थोड़ा सा critical है थोड़ा सा number topic है इस पूरे planets के अंदर section 114 115 116 174 176 177 and general जिसके अंदर बताया जा रहा है make a false or misleading statement अगर आप कोई ऐसी statement बना लेते हैं जो के क्या होती है जो के जूट के पर बनी वी होती है जो के मिस गाइड कर रही होती है text department को to an inland revenue authority either in writing अगर वो writing form में या oral form में अगर आपने जुबानी गलामी जूट बोला है या फिर आपने राइटिंग statement जो है वो आपने जमा करवाई है जो भी जो है मिस लीड कर रही है in an application declaration notification return इन सारे documents से related कोई भी ऐसी कोई भी ऐसी चीज़ जो के mislead कर रही है उनको गुमरा कर रही है इस चीज़ के अंदर जो जूटी बनाई गई है बैसी कली objection of other documents including books of accounts made या फिर आपने कोई account जो आपने बनाए है वो भी जूटे है given field are furnished under this ordinance आप इन particular ordinance के अगेंस आ जाएंगे और आपने अगर वो चीज़ जूटी मनाई ही है तो आपके अगेंस कुछ नगुछ फ्लेंटिज होंगी इसकी दो स्लाइड ने बैसी कली आगे आगे आपको बी और सी पार्ट की नदर आ रहे हैं बी के अंदर क्या कहा जा रह को आपने रिटन फार्म में कोई चीज दिये या औरल फार्म में कोई चीज दिये या फिर आपने इलेक्ट्रोनिकली फार्म में कोई चीज दिये पर लेकिन वो जूट पे मबनी है वो जो भी आपने चीज़ में नहीं है वो सची नहीं है तो इसके अगेंस आपको कुछ न income tax authority any matter think without which of statement information falls कि आप जूटी information दे रहे हैं जब कि आपको actual information देनी थे वो आप नहीं provide कर रहे होते हैं और misleading in a material particular आप basically क्या कर रहे होते हैं particular चीज से related अपनी income से related अपनी document से related misleading कर रहे होते हैं किसको income department को अगर यह साबित हो जाता हो यह चीज क्लिर जाती है वाकी यह चीज हो रही है तो फिर क्या होता है कि उसके अगेंस आपको कुछ ने कुछ plenty पे करना पड़ती हैं यह हमारी पीशे वारी स्लाइड अगेंस्ट आ रही है जिसमें अभी हम हमें plenty को basically पढ़ना है इसमें आपको twenty five thousand और hundred percent of the amount of अगर क्योंकि यह चोटी बात नहीं होती कि आप mislead कर रहे हैं आपने जितनी statement बना रखी हैं वो जूटी statement बना रखी हैं तो यह basically आप इदारे को भी गुम्राय कर रहे हैं और आप उनका time waste कर रहे हैं अगर यह चीज़ वाज़ा हो जाती है कि आपने वाकी यह चीज़ किये तो कम से कम जो आपको चार्ज होगा 25 thousand आपको चार्ज होगा आपको fine pay करना होगा और जी तरह से इसके against अगर percentage में चले जाएं तो आ आपका tax बनेगा जो भी निकाला जाएगा वह आपको कितना pay करना होगा वह आपको double pay करना होगा 100% double हो जाएगा तो इन दोने में जो भी amount बड़ी होगी 25 thousand या फिर आपका 100% tax वह आपको pay करना होगा provide that in case of statement order deemed section 120 और अगर वह section 120 की according है no plenty shall be imposed अगर एक पर 120 की according अगर आप य करते हैं क्योंकि in sections के अदर 120 नहीं है तो कोई tax impose नहीं होगा to extent of the shortfall occurring as a result of taxpayer taking reasonably agreeable position on the application of this ordinance to the taxpayer position तो यह आपकी basic अगर आपका कोई text बन नहीं रहा तो फिर आपको 25 thousand नहीं जमा करवाना है या फिर आपको 100% जमा करवाना है तो वो आपकी tax की position को देखके आपकी credibility को देखके इन चीतों को देखके आपके ओपर कोई नहीं को plenty impose की जाएगी इसके बाद जो हमारे पास next slide आ रही है वो हमारा 11th point है 11th point में बत और आप स्ट्रिट्ट दा एसेस ओफड़ कमिशनर कि आप मना कर देते हैं अगर कमिशनर ने आपको कहा है कि आप यह चीजन जमा करवाएं are any officer authorized by the commissioner अगर आपको कमिशनर ने कहा है कि यह चीजने जमा करवाएं या फिर Commissioner की तरफसेек सिब किए किसे officer को Commissioner ने भेजा है और कहा है किश particular person से ये चीज़ें लेकर रहा हूँ आप मना कर देते हैं आप deny कर देते हैं उस particular चीज़े related Commissioner to the premises जोके उसके बात मान रहा है basically officer और अगर आप उस officer को मना कर देते हैं place amount documents, computer, और stock किसी चीज़ को भी तो इस मीन्स कि आप क्या कर रहे हैं आप ओफेंस कर रहे हैं आप कानून के अंदर ओफेंस कर रहे हैं आपको लॉक्या अगेंस आप ओफेंस कर रहे हैं तो इसका अगेंस आपको क्या हो सकता है एक पर्टिकुलर प्लेंटी बिताई गई वे जो आपको फ मतलब अगर आपका 10,000 टेक्स बनता है तो आपको 20,000 पे करना होगा वो डबल हो जाएगा फिर हम कंपेरिजन करेंगे इन दोनों अमाउंट को कि 25,000 को और 100% को जो भी अमाउंट हायर होगी वो आपको बिसीकली पे करना होगी इसे तरह से हमारे पास 12 पॉइंट आ रहा है ज इसकी अगेंस section 111 और triple 11 और जनर्स की अगेंस आपको क्या करना है अगर आपने कोई offense किया है और वो offense किस तरह का हो सकता है we're a person has concealed income concealed मतलब वो छुपा लेता है concealed का मतलब होता है कि वो अपनी incomes को शोओ नहीं करता हमने income tax ordinance 2001 के according पांच sections पढ़े हैं कि कोई भी बंदा जो होता है वो पांच तरह से अपनी incomes कमा सकता है पांच तरीके होते हैं उसकी income कमाने के अगर उन sections के according वो तीन तरह से income कमा रहा ह और बाकियों को वो conceal कर लेता है वो छुपा लेता है और furnish or inaccurate particular of such income और वो अगर कोई income बताता भी है तो वो सही तरह से नहीं बताता वो clear नहीं करता है but not limited suppression of any income or amount chargeable to tax जो के जिसके पर tax उसको देना पड़ सकता है जो वाकी tax में आती है वो छुपा लेता है तो इसके against क्या ह होता है the claiming of any reduction of any expenditure not actually incurred यहां फिर वो क्या करता है कि कोई भी ऐसा हर्चा कोई भी ऐसा expenditure जो के नहीं बनता और वो उसको expenditure show कर देता है और यह चीज़ वाज़ हो जाती है clear हो जाती है कि इस नहीं चीज़ की है एक तो वह अपनी income चुपा रहे है जो इसने actual income उसकी बनती है different incomes में से और दूसरा वो क्या कर रहा है दूसरा वो ऐसे expenditure show कर रहा है जो कि इसके expenditure है ही नहीं है जिसमें सब section one of section one triple one in the course of the preceding under this ordinance before any income authority or the appellate tribunal appellate tribunal यहां फिर किसी भी tax authority के पास जहने से पहले अगर वो यह law तोड़ता है और वो जी चीज़ चुपाता है अपनी income को चुपाता है अपने expenditure को ज़्यदा शो करता है तो इसके against इसको कुछ plenty's pay करना हो सकती है जिसके अंदर उसको नदर आ रहा है कि 25,000 जो होगा उसका basically percentage देखी जाएगी तो इसमें से जो भी हाई होगी वो इसको basically pay करना होगी इसके बाद हमारी दो last slides जाएगी है जिसमें से हमारा 13 है और 14 है 13 को देखते हैं कि कौन कौन सा section इसके अंदर आ रहा है 13 के अंदर हमारा section है two zero nine and two ten and generals अब इसमें हम क्या गलती करते है हम कौन से कौन सी default करते हैं कौन सा offense करते हैं जिसके वज़े से हमें कुछ plenty जो है नो face करना पड़ सकती है इसमें सबसे में में इंपॉर्टन्ट चीज़ है वह है एनी परसन हूड आप्सट्स एनी इंकम टेक्स तर्टी इन परफॉर्मंस ऑफ दिस ऑफिशल ड्यूटिस के इंकम टेक्स डिपार्टमेंट जो है उसके offices होते हैं और इन offices ने अपना काम करना होता है और वह offices जब अ आज पर वाइड कर दूँगा फिर आप कर दूँगा तो आप उनके मामलात के अंदर बेसिकली दखलत अंदाजी कर रहे होते हैं उनको ठीक तरीके से काम नहीं करने दे रहे होते हैं तो इट मींस कि आप offense कर रहे हैं आप उस officer को जिसने basically income tax department के अंदर काम करना है और आपक और अगर यह वाकित होता है कि आप उसके काम के अंदर मुदाखलत कर रहे हैं तो उसके against भी जो है ना आपको fine हो सकता है such person shall pay a plenty of 25,000 तो ऐसा बंदा जो income tax officer के साथ उन मैनर्स के साथ नहीं चल रहा होता जिस तरह से चलना चाहिए उसको सारी document provide करने चाहिए अगर वो नही provide कर रहा होता है तो इसके against क्या हो सकता है उसको 25,000 fix pay करना होगी basically due plenty इसके बाद हमारे पास जो है last point आता है जिसमें हमारे पास काफी सारे sections बताये गए हैं इसके अंदर हमारे पास basically 15 है यह second last था अभी हम 14 देखेंगे जिसमें एक section बताया गया इसके बाद हमारे पास जो आएगा point उसके अंदर हमारे पास sections जादा है हम 14 section के अंदर देखने हैं कि जो कि general है general basically यह normal यह taxpayer जो है यह गलती कर रहे होते हैं और अगर taxpayer ने general यह गलती की है और यह ची इसके अंदर कोई general section नहीं बताया गया इसके अंदर कोई भी बंदा इन प्रोवियंस के according कहीं पे भी आ रहा हो तो उसको यह प्लेंटी हो सकती है इसमें क्या हो सकता है 5000 फिक्स उसको प्लेंटी पढ़ सकती है अगर उसने इन में से कोई भी कोई उसने offense किया है जो हम offenses पढ के आया है इसमें से किसी भी offense के अंदर वो deal कर रहा होता है तो उसको यह जुर्माना हो सकता है एक तो 5000 फिक्स यह हम वन परसंट आफ दा एक्स इंवाल जो भी उसने टेक्स पे करना होगा उसका वन परसंट निकाल लेंगे और 5000 के साथ इसको compare कर लेंगे जो भी amount basically higher होगी उसके according उसके against उसने plenty पे करना होगी इसके बाद हमारे पस काफी सारे sections है और हमारा last topic है यह last point है 15th point इसमें section बताये गए हमें हमें बहुत सारे 148 149 150 151 152 153 153 A 154 155 156 156 A 156 B 158 160 231 A 231 B 233 A 33 233 A 234 234 A 235 236 तो यह हमें कुछ sections बताये गए हैं कुछ sections हैं इनके against भी जो टेक्स पेर है जिसने टेक्स्टेमा करवाना होता है वो कुछ इस तरह के offences जो है वो conduct कर देता है उसकी वज़े से उसकी तरफ से हो जाते हैं जिसकी वज़े से उसे कुछ ना कुछ plenty होती है तो इन sections के against वो किस fails to collect or deduct यह कठा करने में यह minus करने में वह नहीं कर पाता as required under this provience जो इसको provience बताई गई है of this ordinance इस हास from 2001 के ordinance के according fails to pay the text collect or deduct under section 160 यहां पर under section 160 के according वो यह चीज़े नहीं collect नहीं करवाता basically कठा नहीं कर पाता तो यह कुछ offenses के अगेंड उसको कुछ plenty पे करना होती है basically यहां तो पच्छी सजार fix पे करना होता है यहां पर 10% of amount of tax involved जोतना भी tax involved होंगा उसका 10% निकालेंगे और जो हम normal rule हम पढ़ते आया हैं के which whichever is higher के 25,000 य जो हम offense कर रहे हैं, hopes हो कि आपको यह offenses and punishments against income tax ordinance 2001 section 182 के according यह clear हो गया होगा, अगर को questions यह curious हैं तो वह आप comments के अदर पूछ सकते हैं, next videos के अदर हम different यानिक income tax की जो information है वो इंशाला clear करेंगे, okay students, Allah आफिस